नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि इस बॉलीवुड की जो सबसे सुपरहिट अब तक की जोड़ी रही है वो दोस्तों सैफ अली खान और करीना कपूर की रही है। जी हाँ, आपको बता दें कि इन्होंने सात साल पहले शादी की थी और इसके बाद से दोनों इनकी शादी काफ़ी चर्चाएं में रही हैं और साथ ही साथ इनका बेटा तैमूर तो हमेशा अक्सर करके क्यूट सी स्माइल की वजह से चर्चाओं में रहता है। लेकिन दोस्तों, करीना ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है, बहुत ध्यान से सुनना। करीना ने बताया है कि शादी के सात साल बाद पति ने रात में कर दिया कुछ ऐसा। जी हां, आपको बता दें कि हाल ही में बॉलीवुड की बेबी गर्ल कहे जाने वाली एक्ट्रेस करीना कपूर ने उनतालीसवां जन्मदिन अपने पूरे परिवार के साथ ही बड़े धूमधाम से सेलिब्रेट किया था, जहां से करीना ने पति सैफ को किस करते हुए एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर शेयर की थी, जिनकी यह तस्वीरें काफ़ी वायरल भी हो गई थी। जी हां, ऐसे में करीना और सैफ को शादी किए हुए करीब सात साल का समय बीत चुका है, लेकिन करीना ने अपने पति को लेकर बड़ा खुलासा किया है। दरअसल हाल ही में Kareena talk show the love of life show में हिस्सा लेने चली गई थी, जहां उनसे पूछा गया कि वह रात के समय पति सैफ के साथ कैसी समय बिताती हैं। तब हंसते हुए करीना ने जवाब दिया कि शाम होते ही हम दोनों अपना अपना पसंदीदा काम करते हैं। वैसे मैं और सैफ ज़्यादातर पार्टी का किसी इवेंट में जाना पसंद नहीं करते। हम सात बजे बाद डिनर ख़त्म करके अपने काम में व्यस्त हो जाते हैं। सैफ को ज़्यादातर डिनर के बाद किताबें पढ़ना खूब पसंद है, जिसलिए वह अपनी पसंदीदा किताब लेकर के पढ़ने बैठ जाते हैं। तो मैं डिनर के बाद तैमूर के साथ समय बिताती हूँ। जब तैमूर सो जाता है और जब सैफ अपनी किताब पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं उनके बाजू में सोने के बाद भी वह देर रात तक फ़ोन उठाकर सबसे पहले मुझे मैसेज करते हैं, जिनकी वही आदत से मैं काफ़ी चिढ़ जाती हूँ। आपको बता दें कि दोनों का प्यार फिल्म टसन के सेट से शुरू हुआ था, जिसके बाद दोनों के साथ कई फिल्मों में काम भी किया गया। आखिरकार सैफ ने पहली पत्नी अमृता सिंह को तलाक देने के बाद साल 2012 में करीना से विवाह कर लिया था। आज यह कपल एक दो साल के बेटे तैमूर के माता-पिता भी बन गए हैं। मतलब साफ है दोस्तों कि कहीं ना कहीं करीना और सैफ अली की जोड़ी अब बहुत ज़्यादा खुश है और इनकी खुशियों को किसी की नज़र ना लगे, इसलिए आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।